आज आपके बालों की बात होगी। आपके बाल आपकी सफलता की वजह बन सकते हैं। आपको सिर्फ हेयर स्टाइल बदलने की ज़रूरत है। अगर आपने ऐसा कर लिया तो कई समस्याएं अपने आप दूर हो जाएंगी। तो आज आपके बाल पर, आपकी ब्यूटी पर बात होगी। अगर आप भी सुंदर दिखना चाहती हैं तो ज़रूर देखती जाइए। आज मैं आपको बताऊंगी कि आपकी राशि के हिसाब से आपको कौन सी हेयर स्टाइल रखनी है और किस हेयर स्टाइल से बचना है। आपको लेटेस्ट हेयर स्टाइल भी दिखाई जाएगी। साथ ही आपको बताऊंगी बाल देखकर आपको कैसे पता चलेगा कि मर्द धोखा दे रहा है या नहीं, और आपको बताया जाएगा कि आखिर कैसे सफ़ेद बालों को बाय बाय बोला जा सकता है। आपको बाल काला रखने का तरीका बताया जाएगा। और हाँ, आज आपको वो ब्यूटी टिप भी दूंगी जिससे आपकी उम्र कम लगने लगेगी। आगे बढ़ने से पहले आज के पहले महा उपाय की बात कर लेते हैं। क्या आपका कोई बड़ा काम बहुत लंबे समय से फंसा हुआ है? लाल गुलाब का फूल एक गिलास पानी में रखकर अपनी आप टेबल पर रख दीजिए और फिर एक फूल अपनी जेब में सफ़ेद रुमाल में बांध कर रख दीजिए। जिससे भी आपको काम करवाना है उसे मिलने से पहले गुलाब के फूल पर ओम आदित्याय नमः कहकर फूंक मार दे। वो गुलाब उसी शख्स को गिफ्ट कर दे जिससे काम करवाना है। अगर आपका काम सच्चा है और कोई झूठ नहीं है तो आपका काम ज़रूर बन जाएगा। बाल हमारी पर्सनालिटी का बेहद अहम हिस्सा होते हैं, लेकिन ये बाल आपको ज़िंदगी में आगे या पीछे भी ले जा सकते हैं। हर फीमेल मेरी बात ध्यान से सुने। राशि के मुताबिक कौन सा हेयर स्टाइल रखना चाहिए वो जान लीजिए। मेष राशि वाली महिलाओं के बाल आम तौर पर मजबूत होते हैं। इस राशि की फीमेल्स को स्टेप कटिंग करवानी चाहिए। घुंघराले बाल भी इनकी पर्सनालिटी को निखारते हैं। वृषभ राशि की महिलाएं कंधे से कुछ नीचे तक बाल रख सकती हैं, फायदेमंद होगा। मिथुन राशि की महिलाओं को बाल लंबे रखने चाहिए। कर्क राशि वाली फीमेल्स को गर्दन के कुछ नीचे तक बाल रखने चाहिए। सिंह राशि वाली फीमेल्स का स्वामी सूर्य होता है। इस राशि की फीमेल्स को बालों की समस्या रहती ही है, इसलिए ऐसी महिलाओं को गर्दन तक बाल रखने चाहिए। कन्या राशि की महिलाओं को अपने बाल ना लंबे रखने चाहिए और ना ही छोटे। अभी मैंने सिर्फ छह राशियों की बात करी है, बाकी छह राशियों की बात बाकी करूंगी, शो पर आगे ही करूंगी। लेकिन अभी एक और ज़रूरी बात, मुझे पता है मैंने छह राशि वाली फीमेल्स की बात करी। आपके बाल आपकी पर्सनालिटी को बहुत इंपॉर्टेंट शेप देते हैं, तो आपके बाल राशि के हिसाब से कैसे हों, लकी कैसे हों, ये मैंने बताया। मेष से लेकर कन्या राशि की मैंने बात कर ली है। अब तुला से लेकर मीन राशि की फीमेल्स भी जान लीजिए। तुला राशि की महिलाएं जो हैं आम तौर पर सुंदर होती हैं। इन्हें ना ज़्यादा लंबे और ना ज़्यादा छोटे बाल रखने चाहिए, जो मैनेजेबल हों। वृश्चिक राशि की महिलाएं के बाल अगर लंबे और घुंघराले हो तो इनके लिए बहुत अच्छा और फेवरेबल रहता है।
धनु राशि की महिलाओं को बाल लंबे और सीधे रखने चाहिए। इस तरह की जो हेयर स्टाइल होता है इनके लिए बहुत ही ज़्यादा लकी साबित होता है। मकर राशि की महिलाओं को बाल लंबे रखने चाहिए। लंबे बालों के साथ आप हम ये बोल सकते हैं कि लेयर्स भी रख सकते हैं। कुंभ राशि वालों पर शनि का प्रभाव रहता ही है, इसीलिए इस राशि की महिलाओं को बाल बांध कर रखने चाहिए। मीन राशि वाली महिलाओं के लिए लंबे और घुंघराले बाल लकी होते हैं। आगे बढ़ने से पहले आज के पहले महा उपाय की बात कर लेते हैं। क्या आपका कोई बड़ा काम बहुत लंबे समय से फंसा हुआ है? लाल गुलाब का फूल एक गिलास पानी में रखकर अपनी आप टेबल पर रख दीजिए और फिर एक फूल अपनी जेब में सफ़ेद रुमाल में बांध कर रख दीजिए। जिससे भी आपको काम करवाना है उसे मिलने से पहले गुलाब के फूल पर ओम आदित्याय नमः कहकर फूंक मार दे। वो गुलाब उसी शख्स को गिफ्ट कर दे जिससे काम करवाना है। अगर आपका काम सच्चा है और कोई झूठ नहीं है तो आपका काम ज़रूर बन जाएगा। सारी महिलाएं ध्यान से सुनें। आप किसी मेल पर भरोसा करें या ना करें, लेकिन उसके बाल की हेयर स्टाइल देखकर पता लगाया जा सकता है। जी हाँ, बहुत बड़ी ट्रिक बताने जा रही हूँ, नोट कीजिए, कभी धोखा नहीं खाएंगी। अगर किसी पुरुष के बाल घुंघराले हैं तो वो इमोशनल और ज़िद्दी स्वभाव का होता है। ऐसे लोग धनवान और फ्लर्टी होते हैं। अगर किसी पुरुष के बाल रूखे और कठोर हैं तो वो शख्स कठोर और चालाक स्वभाव का होता है। ऐसे पुरुषों से सबकी नहीं बन पाती। अगर किसी व्यक्ति के बाल लंबे और मजबूत हैं तो वो काफ़ी मिलनसार होगा, लेकिन ऐसे पुरुषों को करियर में काफ़ी संघर्ष करना पड़ता है। जिन पुरुषों के बाल सॉफ्ट हैं वो पुरुष ईमानदार, भरोसेमंद और इमोशनल होते हैं। जिन पुरुषों के बाल चमकीले हों वो चंचल, तेज दिमाग वाले होते हैं। ऐसे पुरुष महिलाओं के प्रति ज़्यादा आकर्षित रहते हैं। जिन पुरुषों के बाल घने होते हैं वो अपनी फील्ड में एक्सपर्ट होते हैं। जिन पुरुषों के बाल कम होते हैं वो या तो अमीर या फिर बहुत गरीब होते हैं। इनमें बीच की कोई स्थिरता नहीं होती। जानते हैं क्या है आज का तीसरा महा उपाय? आगे बढ़ने से पहले सवाल यह है कि क्या कर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है? शुक्ल पक्ष के पहले मंगलवार को नहाकर शिव मंदिर जाएं, शिवलिंग पर लाल मसूर की दाल चढ़ाएं, 108 बार मंत्र बोलकर दाल चढ़ाइए। ओम ऋण मुक्तेश्वराय सदा शिवाय नमः। ये प्रयोग 8 मंगलवार करें। हनुमान जी के मंदिर में लाल झंडा लगाएं, कर्जा दूर होगा। आप बालों की बात कर ही रही हूँ तो आप कुछ बात आपके मेकअप की भी कर लेती हूँ। कई बार आप उम्र से ज़्यादा लगने लग जाती हैं, है ना? आपको कुछ टिप्स को फॉलो करना है, आपकी उम्र ज़्यादा नहीं दिखेगी। देखिए, सबसे पहले डार्क वाइन लिपस्टिक। आप अगर जवान दिखना चाहती हैं तो लिपस्टिक्स के हल्के रंगों का उपयोग करें, जैसे कि न्यूड, लाइट पिंक। इससे आपकी उम्र से अधिक आप नहीं लगेंगी। मॉइस्चराइज़र ना करना। स्किन की बढ़ती उम्र का मेन कारण सूखी स्किन है। इससे आपकी स्किन की उम्र ज़्यादा दिखती है, इसीलिए स्किन को नियमित तौर पर मॉइस्चराइज करें और आपकी असली उम्र से अधिक दिखने से आप बचेंगी।
ऑयल क्रीम का उपयोग ना करना। देखिए, आंखों के नीचे की स्किन बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होती है और इसके लिए ज़्यादा हाइड्रेशन चाहिए होता है। मेकअप में इसका उपयोग ना करने से आपकी उम्र ज़्यादा दिख सकती है। फाउंडेशन लगाना ना भूलें। मेकअप की परतें लगाकर आप उम्र से ज़्यादा दिखेंगी, इससे लिए इसको बचाना बहुत ज़रूरी है। कम मेकअप लगाइए, हल्का बेस लगाइए, इसलिए अच्छी फाउंडेशन का उपयोग करें। आप कम कई साल छोटी लगेंगी अगर कम मेकअप करेंगी। बहुत अधिक गहरा ब्लश लगाना, बहुत डार्क ब्लश लगाना। अगर आपकी उम्र ज़्यादा है तो ब्लश ना लगाएं क्योंकि ये बहुत अच्छा नहीं दिखता है। नेचुरल दिखने वाले हल्के पीच और गुलाबी रंग के ब्लश का उपयोग करें। लिप लाइनर, इस पर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना एक आम आदत है। इससे ज़्यादा लगाया गया तो आपकी उम्र ज़्यादा दिखेगी। ऐसे लिप लाइनर का उपयोग करें जो आपकी लिपस्टिक से मैच करे। गलत रंगों के लिए लाइनर और लिपस्टिक को ना लगाएं। इसी तरीके से कंसीलर ज़्यादा लगाना। हम जानते हैं कि आप चेहरे की रेखाएं छुपाना चाहते हैं, लेकिन कंसीलर का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने से लाइन ज़्यादा दिखती हैं। इसकी बजाय कंसीलर की मात्रा ज़रूरत के मुताबिक ही इस्तेमाल करें। आज का चौथा महा उपाय क्या है ये जान लीजिए। क्या आर्थिक तरक्की रुकी हुई है? शुक्ल पक्ष की मंगलवार को आटे में गुड़ मिलाकर मीठे पके हुए पुए हनुमान जी के मंदिर में ज़रूरतमंदों को खिला दीजिए। मंत्र का 108 बार जाप करके गरीबों को कपड़े और भोजन कराइए। मंत्र नोट कीजिए, ओम हुम हनुमते ऋण मोचने नमः। आर्थिक तरक्की शुरू हो जाएगी। मुझसे कई दर्शकों ने मोरपंख पर सवाल किए हैं, मोरपंख पर पूछा है। आइए आपको सही जानकारी दिए देती हूँ। इसके बाद मोरपंख से जुड़े आपके हर सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा। मोर जितना खूबसूरत दिखता है उतने ही खूबसूरत फायदे इसके पंखों के भी हैं। हमारे देवी देवताओं को भी प्रिय हैं। माँ सरस्वती, श्री कृष्ण, माँ लक्ष्मी, इंद्रदेव, कार्तिकेय, श्री गणेश, सभी को मोरपंख किसी ना किसी फॉर्म में, किसी ना किसी रूप में प्रिय है। पौराणिक काल में महर्षियों द्वारा इसी मोरपंख की कलम बनाकर बड़े-बड़े ग्रंथ लिखे गए। यही वजह है कि ज़्यादातर लोग अपने घरों में मोर के खूबसूरत पंखों को लगाते हैं। आइए जानते हैं क्या-क्या हैं इसके और फायदे। देखिए, मोर पंख घर में से नेगेटिव ऊर्जा को, नेगेटिव वाइब्रेशंस को दूर करता है। हिंदू धर्म में मोर को धन की देवी लक्ष्मी और विद्या की देवी सरस्वती के साथ जोड़ कर देखा जाता है। मोरपंख को बांसुरी के साथ घर में रखने से रिश्तों में प्रेम बढ़ जाता है। ग्रहों के अशुभ प्रभाव होने पर मोरपंख पर 21 बार ग्रह का मंत्र बोलकर अपनी छींट, अपनी छोट ऐसे इस तरह से छींटे डाल दे और इसको अच्छे से स्थापित कर दे जहां भी ये दिखाई दे। आर्थिक लाभ के लिए बहुत अच्छा है। आर्थिक लाभ के लिए एक और चीज़ कर सकते हैं, मंदिर में जाकर मोरपंख को राधा कृष्ण के मुकुट में लगा दीजिए।
चालीस दिन बाद इसे लॉकर में या तिजोरी में मंदिर से मांग लीजिए वापस और नया दे दीजिए, इसको रख दीजिए। मोरपंख बुरी नज़र से भी बच्चों को बचाने के लिए बहुत कारगर है। छोटे बच्चों को मोरपंख चांदी के ताबीज़ में पहनाएं। अगर आपका बच्चा बहुत रोता है, चिढ़ता है या ज़िद्दी है, तो छत के पंखों पर मोरपंख लगाने से जब हवा होती है तो वो भी घूमता है ना मोरपंख पंखे के साथ, तो बच्चे की ज़िद कम होती है। अगर आप दुश्मनों से परेशान हैं तो आप क्या करें, मोरपंख पर हनुमान जी के मस्तक का सिंदूर लगाकर मंगलवार शनिवार उनका नाम लेकर लगाइए और सुबह बिना मुंह धोए इसे बहते पानी के पास छोड़ दें। घर के मेन दरवाजे पर मोरपंख को लगाना हमेशा शुभ होता है। इससे नेगेटिव एनर्जी आपके घर में एंट्री नहीं कर पाती है। इसके लिए तीन मोरपंख लगाकर ओम द्वारपालाय नमः जागृय स्थापय स्वाहा मंत्र का जाप करें और गणेश जी की मूर्ति की, जो आपके घर में गणेश जी होंगी, मूर्ति नहीं है तो लगा लीजिए छोटी सी, और फिर आग्नेय कोण में मोरपंख लगाने से घर में वास्तु दोष ठीक किया जा सकता है। इसके अलावा ईशान कोण में कृष्ण भगवान की आप फोटो के साथ में मोरपंख लगाइए। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। जहाँ तक कि बालों की बात है, बालों को अगर आपकी, क्योंकि बालों के जो सिर के जो पोर्स होते हैं, यहाँ से आपकी पॉजिटिव वाइब्रेशंस भी निकलती है, आपको डिवाइन ऊर्जा भी यहीं से मिलती है। तो जब आप बालों में तेल लगाते हैं तो उस तेल में जैसे त्रिफला, आंवला, ये जड़ी बूटियाँ डालकर कांच की बोतल में रख के इसको कुछ देर के लिए, और बल्कि मैं तो कहूँगी कुछ दिनों के लिए धूप में छोड़ दें। फिर जब आप इस तेल को लगाएं तो आप कोई भी मंत्र का जाप किया करें, सारी पॉजिटिव वाइब्रेशंस मंत्र की आपके शरीर के अंदर घुसती है जब आप जाप करते हुए या सुनते हुए तेल को लगाते हैं। हमारी एक व्यूअर कायरा गुप्ता ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। कायरा को सपने में बच्चे बार बार दिखते हैं, वो भी बार बार, जिससे वो परेशान है। उपाय जानना चाहती हैं। गरीब बच्चों को कपड़े और अन्न दान करना, खाना दान करना, बिस्किट दान करना शुरू कर दीजिए, ये चीज़ खत्म हो जाएगी। इसको लगातार 40 डेज तक कीजिएगा। एंटरटेनमेंट की बात हम बाद में करेंगे, आपके कल को अच्छा करते हैं। अपनी राशि के हिसाब से एक छोटी सी चीज़ कीजिए और कल को अच्छा और हैप्पी बनाइए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग, आप लोग तांबे और गेहूं का दान करें। लक साथ दे रहा है आपका 68%। वृश्चिक राशि के लोग, गलत काम करने से बचिए आप। किस्मत साथ दे रही है आपका 55%। मिथुन राशि वाले लोग, माँ का खूब आशीर्वाद लें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 69%। कर्क राशि वाले लोग, गाय को गुड़ खिलाइए आप। किस्मत साथ दे रही है आपका 69%।
सिंह राशि वाले लोग, गरीबों को दूध दान में दीजिए। लक साथ दे रहा है आपका 65 परसेंट। कन्या राशि वाले लोग, शिवजी की उपासना कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 72 परसेंट। तुला राशि वाले लोग, मीठे भोजन का दान करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग, सूर्य को मिश्री वाला जल चढ़ाएं। लक साथ दे रहा है आपका 63 परसेंट। धनु राशि वाले लोग, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 67 परसेंट। मकर राशि वाले लोग, पांच जलते हुए दिए मंदिर में अर्पित करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 71 परसेंट। कुंभ राशि वाले लोग, लाल धागा कलाई में बांधें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 67 परसेंट। मीन राशि वाले लोग, ओम घृणी सूर्याय नमः का जाप करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 63 परसेंट। आजकल बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं, है ना? इसकी क्या वजह है और आप डाइट में क्या शामिल करें कम उम्र में बालों को सफ़ेद होने से बचा सकते हैं? आइए डॉक्टर से जानते हैं।
आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम जो कि हर एज ग्रुप को अभी अफेक्ट करती है और बालों को लेके प्रॉब्लम है और वो समस्या है बालों का सफ़ेद होना, प्रीमेच्योर ग्रेइंग ऑफ हेयर। सबसे पहला सोल्यूशन है कि अगर ये जेनेटिक है तो यस, आप अपनी जीन्स चेंज नहीं कर सकते, लेकिन आप अपना लाइफस्टाइल ज़रूर चेंज कर सकते हैं। सो लाइफस्टाइल चेंजेस में होगा एक तो स्मोकिंग, जो स्मोक कर रहे हैं और जो उनके आसपास हैं दोनों को ही अफेक्ट करता है, तो smoking you have to stop. Second, आप अपने विटामिन बी का चेक करवाइए। सो विटामिन बी, आयरन और जिंक, ये आप चाहे सप्लीमेंट्स में या फूड के फॉर्म में कंज्यूम शुरू शुरू कीजिए, कंज्यूम करना शुरू कीजिए। और लास्ट ये है कि क्या कलर करना चाहिए, आप चाहे अमोनिया कंटेनिंग कलर यूज कीजिए या अमोनिया फ्री, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, because ammonia आपके बालों को एक्चुअली ग्रे नहीं कर रही है, तो आप अमोनिया कंटेनिंग कलर भी यूज़ कर सकते हैं। कलर यूज़ करें तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि कलर्ड हेयर की केयर भी होती है। फॉर एग्जांपल सीरम लगाना बालों को, और उसके अलावा आप राइट शैम्पू यूज़ करें और बालों को कंडीशन करें। एक चीज़ और याद रखें कि जब आप कलर हेयर लगाकर धूप में जाएंगे तो कलर्ड बाल, जैसे कि मेरे भी हैं, सो कलर्ड बाल एक्चुअली यूवी लाइट अट्रैक्ट करते हैं, तो कोई स्कार्फ या कुछ कवर या फिर एक कंडीशनिंग सीरम बालों में लगाकर निकलिए। सो ये हैं कुछ प्रिकॉशंस जो कि आप ले सकते हैं अगर आप भी प्रीमेच्योर ग्रेइंग ऑफ हेयर के शिकार हैं।
अब जानते हैं आज का पांचवा महा उपाय। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। सवाल ये है कि क्या आपका बनता हुआ काम बिगड़ जाता है? एक मंत्र नोट कीजिए। मंगलो भूमि पुत्राशय ऋण हरताय धन प्रदा स्थिरासनो महाकाय सर्व काम विरोधक। इस मंत्र का एक माला रुद्राक्ष से जाप करें। देसी घी का दीपक जलाकर दो लौंग जलाएं। जले हुए लौंग किसी पेड़ के नीचे दक्षिण दिशा की ओर छोड़ दें।